Hello everyone, welcome to Vidhyashri Acedemy. I hope you are doing well. हम डिस्कस करने वाले हैं आज Edu Toria का करंट अफेयर, जो कि सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। 21 मई को जो प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है और बाकी एग्ज़ाम एसएससी और सारे एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का वीडियो है, तो आपको ये पूरा देखना है। पहले हम नेशनल, इंटरनेशनल, स्पोर्ट्स सारे सेक्शन इसके कवर करने वाले हैं वन लाइनर फैक्ट के रूप में। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम नेशनल करंट अफेयर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उसको डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, दिव्यांग लोगों के लिए अलग से दिव्यांग बनाने वाला विभाग की घोषणा करने वाला राज्य कौन सा बना है? तो ये बना है महान राष्ट्र महाराष्ट्र। अब दिव्यांग जो लोग, जिन लोगों को कोई सी भी समस्या होती है, जिन्हें विकलांग भी कहा जाता है, उनके लिए एक शब्द दिया गया दिव्यांग। तो दिव्यांग के लिए अलग से जो डिपार्टमेंट बनाया गया है वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बनाया है और ये एक बहुत ही महान काम है। तो हमें याद रहेगा कि दिव्यांग विभाग किसने बनाया है, महाराष्ट्र ने बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल फॉर्म किस राज्य के एक बीज फॉर्म को घोषित किया गया है? तो ये है केरल। केरल जो है अभी वाटर बजट लाने वाला पहला स्टेट बन गया है और पहला कार्बन न्यूट्रल फॉर्म एक बीज फॉर्म घोषित करने वाला जो राज्य बना है वो भी केरल बना है। नेक्स्ट फैक्ट है कि भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज कौन बना है? तो ये है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड, जो कि भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज बना है। नेक्स्ट है कि किस राज्य ने ऑनलाइन जुए को रोकने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चूंकि एमपीपीएससी में एमपी स्पेसिफिक करंट पूछा जाता है, इसलिए याद रखिएगा कि ऑनलाइन जुए को रोकने के लिए एक टास्क फोर्स का गठन किया है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश की बात आई है तो आपको पता होना चाहिए कि वर्तमान में यहाँ पर सीएम कौन है, तो शिवराज सिंह चौहान जी हैं, और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो कौन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताने वाले हैं। नेक्स्ट है कि किस राज्य द्वारा ऑनलाइन जुए को, ये तो पढ़ लिया है हमने, भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड कौन सा बना है? ये बना है कल्याणी फेरिस्टा। पहला ग्रीन स्टील ब्रांड बना है कल्याणी फेरिस्टा, ये भी याद रखिएगा। भारत का पहला इन्फेंट्री संग्रहालय कहाँ पर बना है, कहाँ पर इसका उद्घाटन हुआ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आंसर होगा महू, मध्य प्रदेश। भारत का पहला इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? महू, मध्य प्रदेश में किया गया है। क्या आप जानते हैं कि महू का फुल फॉर्म क्या है? अभी ये एमपी पटवारी एग्जाम में भी पूछा गया है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा बना है?
तो ये केरल में है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको आप स्किप कर सकते हैं। लोकायुक्त विधेयक 2022 पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? हमेशा जैसे मैं महाराष्ट्र को महान राष्ट्र से रिलेट करके याद कर लेती हूँ, वैसे ही आप कर सकते हैं कि लोकायुक्त विधेयक लाने वाला, चूँकि लोकायुक्त विधेयक पर काफ़ी स्टेट में काम चल रहा है, लेकिन भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है, वो बना है महाराष्ट्र। तो याद रखिएगा कि ये लोकायुक्त विधेयक कौन लेके आया है, महाराष्ट्र सबसे पहले लेके आया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का उद्घाटन कहाँ किया जा रहा है? तो ये हुआ है चेन्नई तमिलनाडु में। रिलायंस इंडस्ट्री के द्वारा पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया जा रहा है, आंसर होगा चेन्नई तमिलनाडु। बात लॉजिस्टिक की है तो याद रखिएगा अभी जो लॉजिस्टिक इंडेक्स आया है उसमें जो इंडिया का रैंक है वो है 38, ये भी याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और जो लॉजिस्टिक इंडेक्स है वो कौन जारी करता है, इंटरनेशनली अगर हम बात करते हैं तो वो वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। भारत का पहला स्टिकर बेस्ड डेबिट कार्ड किस बैंक ने लॉन्च किया है? तो ये IDFC bank, IDFC first bank के द्वारा sticker based debit card launch किया गया है। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला भारत का पहला उच्च न्यायालय कौन सा बना है? ये काफ़ी चर्चा में रहा था। महत्वपूर्ण फैक्ट है कि केरल जो हाई कोर्ट है, केरल हाई कोर्ट के द्वारा जो वहाँ की रीजनल लैंग्वेज है वहाँ पर क्या है, अब हाई कोर्ट का जो निर्णय है वो प्रकाशित किया जाएगा। नेक्स्ट करंट अफेयर है कि भारत की पहली महिला सैनिक स्काई ड्राइवर कौन बनी है? तो ये है लॉन्स नायक मंजू। देखिए नायक हीरो को बोला जाता है, लेकिन यहाँ पर जो हीरो है वो मंजू है, लॉन्स नायक मंजू, क्योंकि ये पहली सैनिक स्काई ड्राइवर बन चुकी हैं। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस की शुरुआत कहाँ से की गई? तो ये बेंगलोर से की गई, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पूर्वी भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत कहाँ से की गई? तो पूर्व में क्या आएगा, वेस्ट बंगाल आएगा, तो ये वेस्ट बंगाल से की गई है। और दक्षिण भारत की कहाँ से की गई है? बेंगलोर से की गई है। जानवरों के लिए भारत की पहली आईवीएफ मोबाइल यूनिट किस राज्य में शुरू की गई है? तो ये गुजरात में शुरू की गई है। ये आपको स्टार्टिंग में लग रहा होगा इतने सारे फैक्चुअल पॉइंट है कैसे याद होंगे, बट अगर आप एक से दो बार ध्यान से वीडियो सुन भी लेते हैं ना तो फिर आप सही आंसर तक पहुंच जाएंगे। पचास वर्ष से अधिक पुराने क्लासिक वाहन के लिए एक अलग से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू करने वाला कौन सा राज्य बना है? तो ये बना है उड़ीसा। उड़ीसा में बोला गया है कि जितने भी पचास वर्ष से पुराने व्हीकल हैं, क्लासिक व्हीकल हैं, उनको क्या है, उनके रजिस्ट्रेशन को फिर से रीप्रोसेस किया जाएगा। किस राज्य में विश्व के पहले ताड़ के पत्ते का पांडुलिपि संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? तो ये केरल के द्वारा किया गया है। पांडुलिपि संग्रहालय केरल में लॉन्च हुआ है। विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि पुस्तकालय, अब ये बात याद रखिएगा, ये लाइब्रेरी की बात हो रही है, तो ये पुस्तकालय कहाँ बना है? ये गुजरात में बना है। एक बार पढ़ने के बाद हम क्विकली रिवाइज भी कर लेंगे ताकि हमें यहीं के यहीं सारा कुछ याद हो जाए।
बैंकिंग सेवा में पूरी तरह से डिजिटल होने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? ये देखिए केरल कितना अधिक चर्चा में रहा है, तो पूरी तरीके से बैंकिंग में डिजिटली डिजिटल होने का जो गौरव प्राप्त हुआ है वो किसे हुआ है? केरला को प्राप्त हुआ है। भारत का पहला केबल सस्पेंशन ब्रिज बजरंग सेतु का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये हुआ है ऋषिकेश उत्तराखंड में। महत्वपूर्ण है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनसीईआरटी के द्वारा अधिसूचित भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक का नाम क्या है? परख। जब भी आपने न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 के लिए आई कस्तूरी रंगन जी की अध्यक्षता में, तो उसमें बताया गया था कि एनसीईआरटी के द्वारा भारत का पहला जो राष्ट्रीय मूल्यांकन है वो परख के द्वारा किया जाएगा। यहाँ पर परख का फुल फॉर्म भी है, अगर आपको कम पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। अंधापन को नियंत्रित करने के लिए नई नीति लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये अंधापन, जिन लोगों को विजिबिलिटी की प्रॉब्लम है उनके लिए एक नई नीति लाने वाला है राजस्थान, तो ये भी आपको याद रखना है। किस जिले को देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया? मुझे लगता है ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाना चाहिए। कौन सा ऐसा देश का जिला है, मतलब किस देश के जिले को, किस जिले को देश का पहला संविधान साक्षर जिला घोषित किया गया है? तो ये है कोल्लम, केरला। नेक्स्ट फैक्ट है कि प्रोजेक्ट दंतक के तहत सीमा सीमा सड़क संगठन के विदेशी असाइनमेंट पर तैनात करने वाली पहली महिला भारतीय सेना की अधिकारी कौन है? यह है कैप्टन सुरभि जखमीला। प्रोजेक्ट दंतक के तहत जो बीआरओ के विदेशी असाइनमेंट है वहां पर क्या है, तैनात होने वाली ये पहली महिला बन चुकी हैं कैप्टन सुरभि जखमूला। तो इन्होंने जखमूला ऐसे याद कर सकते हैं हम कि देखिए जब भी ये क्या है विदेशी असाइनमेंट पर हैं और कहाँ पर हैं, बीआरओ में है, इसका मतलब क्या है, इनको जोखिम उठाना पड़ेगा, तो सुरभि जोखमूला ऐसे हम याद कर सकते हैं। सियाचिन में तैनात होने वाली पहली भारतीय सेना की अधिकारी कौन बनी है? तो वो है कैप्टन शिवा चौहान। ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि क्योंकि सियाचिन आप जानते हैं कि यहाँ पर रहना सबके बस की बात नहीं है। सियाचिन में तैनात होने वाली पहली भारतीय सेना की अधिकारी बन चुकी हैं कैप्टन शिवा चौहान। संयुक्त राष्ट्र मिशन में भारतीय शांति सैनिकों की परेड का नेतृत्व करने वाली भारतीय सेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो ये बनी है जैस्मिन चट्टा। इनका नाम भी याद रखना है कि संयुक्त राष्ट्र मिशन में जो भारतीय सैनिक शांति की परेड है उसमें इन्होंने कैप्टन जैस्मिन ने नेतृत्व किया है। ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्ट केंद्र या एक्सीलेंस सेंटर किस शहर में स्थापित किया गया है? तो ये ऑनलाइन गेमिंग के लिए भारत का पहला एक्सीलेंस सेंटर शिलोंग मेघालय में स्थापित किया गया है।
जिला न्यायालय में अपने काम की ई प्रणाली शुरू करने वाली अदालत कौन सी बन गई है? तो ये महाराष्ट्र बनी है, ये भी आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो काफ़ी महत्वपूर्ण है वो है कि राज्यसभा में उपाध्यक्षों के पैनल में नामित होने वाली पहली स्पोर्ट्स पर्सन जो बनी है वो है फीमेल कैटेगरी में पीटी उषा। याद रखिएगा ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। पीटी उषा को अभी एक और बहुत ही महत्वपूर्ण पद मिला है, वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि ये किस पद पर नियुक्त हुई हैं। वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट कौन है? ये है सुरेखा यादव। तो जो एक, इसको हम कैसे याद करेंगे सुरेखा यादव को, कि जो एक रेखा खींच दी गई थी कि नहीं ट्रेन का लोको पायलट जो होगा वो पुरुष ही होगा, तो इसने क्या किया है, रेखा ने ये लिमिट को क्रॉस किया है और सुरेखा यादव बन चुकी हैं वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट। भारत का पहला वर्टिकल लिफ्ट सी ब्रिज का नाम क्या है? तो ये है न्यू पंबन ब्रिज। महत्वपूर्ण प्रश्न है कि वर्टिकल लिफ्ट सी ब्रिज का नाम है न्यू पंबन ब्रिज। मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति की नीति को लागू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये बना है मेघालय। ये भी आपको याद रखना है। रिलायंस जियो ट्रू 5G coverage प्राप्त करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? ये है गुजरात। किस राज्य ने अनाथ बच्चों के लिए भारत का पहला मदर मिल्क बैंक स्थापित किया है? ये बहुत ही इनोवेटिव पहल है, याद रखिएगा। उत्तराखंड के द्वारा पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक स्टार्ट किया गया है। भारत का पहला नगरपालिका ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला कौन सा शहर बना है? तो यह है इंदौर। एमपीपीएससी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे आप इंपॉर्टेंट मार्क कर सक-, कर सकते हैं। भारत का पहला नगरपालिका ग्रीन बॉन्ड जारी करने वाला जो बना है शहर वो है इंदौर। इंदौर से याद रखिएगा कि इस बार का जो प्रवासी सम्मेलन है उसका उद्घाटन भी कहाँ किया गया है? इंदौर में किया गया है। और स्वच्छता कैटेगरी में टॉप करने वाला लगातार इंदौर ही बना है। पहली इंडियन कोस्ट गार्ड एकेडमी की स्थापना कहाँ की गई है? तो ये मंगले, मंगलुरु में स्थापित किया गया है। भारत की पहली निजी मंडी स्थापित करने का लाइसेंस जो प्राप्त हुआ है वो सह्याद्री, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है। ड्रोन के सहारे पशुपालन के लिए विश्व में पहली बार वैक्सीन की डिलीवरी कहाँ की जाएगी? तो अरुणाचल प्रदेश में की जाएगी। अरुणाचल प्रदेश में कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है, तो ड्रो-, ड्रोन के थ्रू क्या किया जाएगा कि जो पशु हैं उन तक वैक्सीनेशन को प्रोवाइड किया जाएगा। भारत की पहली मेथेनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण कहाँ किया गया है? तो ये बेंगलोर में मेथेनॉल से चलने वाली बसों का अनावरण किया गया है। कुछ और फैक्ट हैं, जैसे भारत का पहला ठोस अपशिष्ट से हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये पुणे में किया जा रहा है। बैंक दर के आधार पर सोने की एक समान कीमत कीमत शुरू करने वाला जो पहला राज्य बना है वो केरला बना है। अभी हम आज इतने ही फैक्ट डिस्कस करेंगे ताकि आपको रिवाइज करने में प्रॉब्लम ना हो और हम जितना पढ़ रहे हैं उतना याद हो जाए। एक बार फिर से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उसको रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था कि दिव्यांग लोगों के लिए अलग से दिव्यांग डिपार्टमेंट महाराष्ट्र महाराष्ट्र ने बनाया है।
सेकंड क्वेश्चन महत्वपूर्ण है कि जुए को रोकने के लिए टास्क फोर्स का निर्माण किया है मध्य प्रदेश के द्वारा। भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड कौन सा बना है? Kalyani Foresta. First infantry museum बना है कहाँ पर? महू में। महू का फुल फॉर्म आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। लोकायुक्त विधेयक 2022 भारत का पहला ऐसा राज्य बना है जिसने क्या किया है, लेकर आया है। और क्या क्या पढ़ा है हमने कि क्षेत्रीय भाषाओं में हाई कोर्ट जो है अपना जजमेंट देगा, कहाँ पर? केरल हाई कोर्ट के द्वारा ऐसा किया गया है, किया गया है। दक्षिण भारत की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस की शुरुआत बैंगलोर से हुई है। अगर पूर्वी भारत की बात करते हैं तो आंसर होगा वेस्ट बंगाल हावड़ा। और आपसे पूछा जा सकता है कि विश्व का सब पूरी तरीके से विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि पुस्तकालय कहाँ बना है? तो गुजरात में बना है। और ताड़ के पत्ते वाला कहाँ पर बना है? केरला में बना है। बैंकिंग सेवा में पूरी तरीके से डिजिटल होने वाला राज्य कौन सा बना है? केरल बना है। देखिए, इसको पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका जो मुझे लगता है वो ये, ये है कि जो भी स्टेट वाइज है, लाइक केरल के करंट अफेयर आप एक स्थान पे लिख लीजिए, मध्य प्रदेश के एक स्थान पे लिख लीजिए, उससे क्या होगा ना कि आपको रिवीजन करने में प्रॉब्लम नहीं होगी और वो आपको ना केवल प्रीलिम्स के लिए बल्कि मेंस के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। संविधान साक्षर जिला तो केरल ही इसका आंसर होगा। अंधेपन को ख़त्म करने के लिए नई नीति लाने वाला बना है कौन सा राज्य? राजस्थान बन चुका है। सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला सेनाधिकारी बन चुकी हैं शिवा चौहान। और हमने जखमूला, सुरभि जखमूला को कैसे याद किया था? बीआरओ से याद किया था। राज्यसभा में उपाध्यक्ष के पैनल में नामित होने वाली पहली महिला बन चुकी हैं पीटी उषा, ये नाम भी याद रखना है आपको। भारत का पहला वर्टिकल लिफ्ट सी ब्रिज का नाम है न्यू पंबन ब्रिज। तो ये कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं, इसको आपको बस एक से दो बार सुनना है और आपके इतने फैक्ट तैयार हो जाएंगे करंट अफेयर के। इसके बाद हम इंटरनेशनल स्पोर्ट्स सारा करंट अफेयर जो है उसको कोशिश करेंगे कंप्लीट करने की। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो अपने दोस्तों तक इसको शेयर करना है। आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से नोटिफिकेशन और अपडेट भी प्राप्त कर सकते हैं। Vidyashri academy by Pooja, description box में आपको लिंक मिल जाएगी। Thank you so much. पढ़ते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत।